दोस्तों हम बात करने वाले हैं एक बेहतरीन से प्लान के, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे ये मॉडल पूरा 36 क्रॉस 40 में बना हुआ है। हालांकि पूरा ये एरिया कवर्ड नहीं है, क्योंकि यहाँ अगर साइड से देखें तो यहाँ मैंने कार पार्किंग की है तो इधर वाला 40 फीट पूरा एरिया कवर्ड नहीं है, लेकिन इधर का लगभग में 40 फीट लंबाई वाला कवर्ड है और ये आपका 24 फीट इधर, और इसके बाद ये आपका कार पार्किंग का एरिया अलग है, तो आप इसे अलग से भी कंसीडर कर सकते हैं। तो इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करने वाले हैं, बहुत ही बेहतरीन प्लान होने वाला है। ये एक विला टाइप का है, अगर आपके पास अच्छी खासी जगह है तो आप इन्हें कंसीडर कर सकते हैं। आपको ये मॉडल बहुत खूबसूरत होने वाला है, जिसमें मैंने दो बेडरूम्स दी हैं, लेट बाथ, किचन वगैरह अलग बनाकर दी हैं। तो इस मॉडल को आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं ये पूरा आपके सामने मैं एलिबरेट करूंगा। इसमें कार पार्किंग की भी व्यवस्था मैंने अलग से की है, जो आप गुमटी टाइप का देख रहे हैं इसी में। तो ये मॉडल 36 बाई 40 फीट का आज हम डिफाइन करने वाले हैं। तो बने स्टूडियो में लगातार, मैं हूं जाखड़ और आप देख रहे हैं अपना चैनल Small House Plan. दोस्तों Small House Plan को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको कर लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको लगातार अपडेटेड वीडियो मिलते रहते हैं, जिससे आप अपना घर को कभी भी बनवा सकते हैं नए नए आइडियाज लेकर के। तो चलो आज का जो मॉडल है हम डिस्कस कर लेते हैं 36 बाई 40 फीट में। तो इसका Front Elevation ये मैं इसे जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर एक दोस्तों बेडरूम है जिसमें मैंने एक बड़ा सा विंडो दिया है विथ फ्रेम के साथ, अलग अलग कलर दिया है। इसके बाद ये एक बारंदा सा दिया है जहाँ से आपकी घर की एंट्री होगी। वही मेन एंट्री आपकी कार पार्किंग से भी मैंने रखी है, अगर आप यहाँ से करना चाहते हैं तो वो भी मैं बता दूंगा, आप कार पार्किंग कर सकते हैं। बात करें इधर एक गुमटी बनाई है कार पार्किंग के लिए, तो चलो डिफाइन कर लेते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर को। तो ये दोस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है, आप देख सकते हैं। जैसे आप अंदर जाते हैं, यहाँ पर देखिए मैं टॉप व्यू आपको पहले दिखा देता हूँ, चीज़ें समझ में आ जाए। टॉप व्यू क्या है, आपका एक बड़ा सा मास्टर बेडरूम है, ये बहुत ही बड़ा बेडरूम है, मतलब 12 बाई 14 फीट के अप्रॉक्स में बेडरूम है। इसके लिए एंट्री के लिए आपको ये डोर इस्तेमाल करना पड़ेगा, यहाँ से आप एंट्री करेंगे और यहीं से आप आंगन पर भी पहुंच सकते हैं घर में। इसी बेडरूम में हमने अटैच्ड एक लेट बाथ यहाँ पर दिया है, देख सकते हैं इसके जस्ट पीछे, और फ्रंट से आपको एलिवेशन ऐसा देख सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें ये विंडो दिया है तो ये आपका किचन है दोस्तों। जब आप कार पार्किंग वाली तरफ से जाएंगे तो यहाँ पर एक डोर दिख रहा होगा ब्लैक कलर का, आप देख सकते हैं। इसी डोर से एंट्री होगी तो आप डाइनिंग हॉल या आंगन में पहुंचेंगे। इसके बाद अपने यहाँ पर किचन को एक्सेस कर पाएंगे। और ये एक स्टोर रूम है, किचन से जुड़ा हुआ है, जो आप फ्रंट में देख रहे होंगे ना, राउंड शेप में आपका कट है, ये एक स्टोर रूम है और ये आपका किचन है। स्टोर रूम को आप एक्सेस किचन से भी कर सकते हैं या इस डोर को यहाँ भी लगा सकते हैं। इसके बाद सबसे पीछे जाते हैं तो ये आपको एक बेडरूम और मिलता है। इस बेडरूम में ये देखिए डोर मैंने यहाँ पर दिया है और ये एक लेट बात आपको और दिया दिया है मैंने, हालांकि यहाँ पर मैंने अटैच्ड नहीं किया है, इसको बाहर से सेपरेटली आप यूज कर सकते हैं। इधर से आपकी स्टेयर्स है, इससे आप ऊपर जाएंगे और ये आपका एरिया मैंने ओपन रखा है। हालांकि मैं यहाँ पर एक बेडरूम बना सकता था बट मैंने नहीं क्रिएट किया, मात्र मैंने दो bedroom, kitchen, late bath, store room, दो लेट बाथ और एक छोटा सा आगे बारंदा टाइप का, और इधर पार्किंग आप एरिया देख सकते हैं।
यह आपका पार्किंग का एरिया बना हुआ है। तो ये छत्तीस बाईस चालीस फीट, अगर हम बात करें ये तो यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक चौबीस फीट है, ये पूरा चालीस फीट है। ये और आपका एरिया लगभग आपका कवर्ड किया मैंने बारह बाई सोलह फीट का। इसके बाद ये पूरा मॉडल आपके सामने रेडी हो जाता है। मैं और मैक्सिमम जूम कर देता हूँ जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू समझ में आ जाए, सारी चीज़ें आप इसको कंसीडर कर ले और जब भी घर बनवाएं तो आपको कोई दिक्कत ना हो। वहीं साइड से भी यह जगह है, इसीलिए मैंने यहाँ पर एक विंडो दे दिया था ऑलरेडी, जिससे आपको घर को प्रॉपर वेंटिलेशन मिलता है। तो ये तो ग्राउंड फ्लोर की बात हुई, बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर जैसा कि मैंने देखा साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल आपको मैंने यहाँ पर जीना था, लेकिन मैंने यहाँ पर इस आपको गुमटी नहीं बनाई। जैसे आप ऊपर आएंगे तो आपको एक ग्रिल कॉम्बिनेशन मिलता है। ये ग्रिल देखिएगा, एक अलग ही अनोखा ग्रिल आपको देखने को मिल रहा होगा, नया डिजाइन मिल रहा होगा जो आप देख सकते हैं और फिर इसे घर को बनवा सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन डिजाइन है, ग्रिल का वगैरह सब यहाँ पर प्रॉपर चीजें मैंने मेंटेन करके रखी। तो ये प्लान अगर आपको पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारी Paid Services का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। मैं लगातार आप लोगों को इन्फॉर्म करता रहता हूँ, वो हमारी Paid Services आपको कुछ पे करना होगा तब मैं Ghar ke Nakshe बनाता हूँ। उसके बाद आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं Whats'app पर। तो अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.